तो इस वीडियो में हम क्या करेंगे, मैं आपको javascript का सेटअप कराऊंगा एंड इसमें जो भी आपको प्रॉब्लम्स आती हैं javascript में, लाइक कि आपको javascript की जो फाइल होती है उसे एग्जीक्यूट करने की, उसकी एरर कहाँ से फाइंड करते हैं, तो इसमें बहुत ही ईजी तरीके से हर चीज़ हम प्रैक्टिकली करेंगे। तो ये और कौन-कौन सी आपको एक्सटेंशन डाउनलोड करनी है, कौन-कौन सा आपको टेक्स्ट एडिटर डाउनलोड करना है, किस तरीके से आप अपनी javascript की जो स्पीड है वो हंड्रेड टाइम्स बढ़ा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आपको क्रोम पर आना और क्रोम पर आने के बाद आपको vs code नाम से टेक्स्ट एडिटर इसे इंस्टॉल कर लेना। इसे यहाँ से डाउनलोड करेंगे पहले, और ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से भी यहाँ इस पर आप आ सकते हो। गाइस एक बार इस वीडियो को पूरा देखना, मैं दावे से कह सकता हूँ कि आपकी जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं javascript को रिलेटेड वो सारी सॉल्व हो जाएंगी इसी वीडियो से। एंड यहाँ पर आपको इसे इंस्टॉल कर लेना, जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडो के लिए यहाँ से कर लेना, लिनक्स, मैक ओएस, जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। एंड इस मैं विंडो के लिए कर लेता हूँ। आप इस पर क्लिक करोगे और डाउनलोड पे क्लिक कर दोगे तो देख सकते हो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरा डाउनलोड हो रखा, मैं इसे पॉज कर देता हूँ और उसे जाके इंस्टॉल इंस्टॉल कर लेते हैं। आपको एक्सेप्ट कर लेना, नेक्स्ट करना और create desktop icon, next install. अगर आपने इंस्टॉल पहले से ही कर रखा तो आप इसे अपडेट कर लेना, कोई इशू नहीं है। एंड फिनिश कर देते हैं इसको और ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर सबसे पहले आपको कौन सी एक्सटेंशन डाउनलोड करनी है, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी एक्सटेंशन डाउनलोड करनी है और वो है कोड रनर। एंड आपको यहाँ पर आना, एक्सटेंशन वाला ऑप्शन आपको शो होगा इस तरीके से, और यहाँ पर आने के बाद आपको टाइप करना है कोड रनर। एंड इस तरह का इसका आइकन होगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना। मेरा इंस्टॉल हुआ है ये पहले से, तो आप इस तरह का आपको ऑप्शन होगा, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना इस तरीके से। एंड इंस्टॉल हो गया। और इसके बाद आपको और एक्सटेंशन डाउनलोड करनी है, जैसे यहाँ पर आना और लाइव सर्वर, ये नहीं, ये वाला नहीं है, लाइवर सर्वर कर दिया, लाइव सर्वर करना आपको, और इस तरीके का इसका आइकन होगा और इसे आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना। एंड आफ्टर that आपको मटेरियल आइकन्स थीम, हर एक एक्सटेंशन को हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि इनका काम क्या होता है। आपको इसे इंस्टॉल इसे इंस्टॉल कर लेना, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है इस, तो ये इंस्टॉल हो चुका है करंट।
एंड आफ्टर that अब हम चलते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर मैं एक कंट्रोल एन करोगे आप तो एक आप न्यू फाइल क्रिएट कर पाओगे कंट्रोल एस करके। और यहाँ पर मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ, इसका मैं नाम रख देता हूँ यहाँ पर test JavaScript dot J S dot H T M L. तो गाइस मैं हर एक तरीके से आपको बताऊंगा किस तरीके से आप जो फाइल्स हैं उन्हें एग्जीक्यूट कर सकते हो JavaScript को। तो यहाँ से जो हम अब तरीका देखेंगे कि JavaScript को कितने तरीके से आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, उसकी फ़ाइल को रन कर सकते हो। तो पहला तरीका तो ये होता है कि आप शिफ्ट और वन प्रेस करोगे तो एमिट ऑटोमेटिकली इतना आ जाएगा, और यहाँ पर स्क्रिप्ट करके JavaScript की कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर हेलो टाइप कर लोगे, इसे आप रन करोगे। इस तरह का आपको जब लाइव सर्वर आप इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पर आपको एक आइकन शो होगा इस तरीके से गो लाइव का। वैसे यहाँ पर भी आएगा अगर आप राइट क्लिक करोगे तो ओपन विद लाइव सर्वर, और यहाँ से भी आपको शो होगा, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो लाइव सर्वर है वो स्टार्ट हो जाएगा एंड आपका आउटपुट दिखेगा कंसोल लॉग में। मैं अगर कंसोल लॉग में जाऊँ डेवलपर टूल्स, तो यहाँ पर देख सकते हो हेलो, ये ऑप्शन ये आ चुका आउटपुट। तो ये तो कोई तरीका होता नहीं है। मैं एंड इसके बाद आपको एक्सटेंशन डाउनलोड कराता हूँ मैं। यहाँ पर आपको करनी है JavaScript टाइप करना है, ये वाली JavaScript कोड स्निपेट, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना। इसका क्या काम होता है बेसिकली, ये आपको शॉर्टकट देती है। मैं जैसे यहाँ पर आप I am P type करोगे तो इंपोर्ट एफ एस फ्रॉम इस तरीके से, और मैं इसकी चीट शीट आपको प्रोवाइड कर दूंगा, यहाँ से भी आप पढ़ सकते हो। मैं इसकी आपको एक पूरी चीट शीट प्रोवाइड कर दूंगा। एंड यहाँ से आपको आना है, और इसका क्या मतलब है, जैसे अगर मैं यहाँ पर पहले हमने कंसोल लॉग में किया था तो आपको सी एल जी टाइप करोगे तो ऑटोमेटिकली कंसोल लॉग ये लिख के दे देगा आपको, आपको ज़रूरत नहीं है पूरा लिखने की। ये बहुत ही शॉर्टकट वे होता है करने का। एक आप जितने भी इसकी शॉर्टकट तरीके होते हैं यहाँ पर, और आप जाकर देख सकते हो, यहाँ से, यहाँ से पढ़ सकते हो आप इसके, यहाँ से इसके बहुत ज़्यादा शॉर्टकट तरीके होते हैं। तो और आपको एक यहाँ पर एंड गाइस एक तरीका तो ये होता है JavaScript का रन करने का, और एक दूसरा तरीका होता है हमारा, यहाँ पर हम JavaScript को कॉल करते हैं, लाइक स्क्रिप्ट, और नहीं गलत हो गया ये, जो नेक्स्ट तरीका बताऊंगा वही आप यूज़ करना। और इसमें आप यहाँ पर फाइल का नाम दे देते हैं, जैसे मैं टेस्ट डॉट जावा जे एस, ठीक है, इतना इसे नाम रख देते हैं। एंड कंट्रोल एन करोगे और कंट्रोल एस करके टेस्ट डॉट जे एस नाम से एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं जो हमने यहाँ पे कॉल की थी। और यहाँ पर सी एल जी टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमें कंसोल लॉग मिल जाएगा और हेलो वन। एंड इसके बाद इसे अगर हम रन करें इस वाली फाइल को, कंट्रोल एस कर देते हैं और रन करते हैं, तो इसका हम कंसोल लॉग में जाकर आउटपुट देखते हैं। तो यहाँ पर देखोगे हेलो एवरीवन आउटपुट आ रहा। अब गाइज आपको जो मैं तरीका बताऊंगा वो वाला आप यूज़ करना। इस तरी इन तरीकों में क्या होता है कि आप एरर को फाइंड नहीं कर पाते हो कि एरर कहाँ पर है, कौन सी लाइन में है, और ये छोटे मोटे तो काम कर सकते हो इससे आप, लेकिन जैसे बड़े काम होते हैं, हम JavaScript को बड़ा बड़ा कोड लिखना होता है तो उसमें ये उतना इफेक्टिव नहीं है कि आप इसे कॉल करो और यहाँ से यूज़ करना स्टार्ट करो। आपको क्या करना है, नोड js को आपको इंस्टॉल करना है। आपको ब्राउज़र में जाना है, मैं यहाँ पर आपको ले चलता हूँ। आपको ब्राउज़र में जाना है, वापस आना, और ब्राउज़र में जाने के बाद आपको टाइप करना नोड डॉट जे एस, और यहाँ पर आपको इस वाले वर्जन पर आपको क्लिक कर देना है। करंट वाला मत करना, इसमें कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि आपको ये वाले कर लेना रिकमेंड वाला, और इस पर आप क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली डाउनलोड डाउनलोड होना ये स्टार्ट हो जाएगा। मैंने कर लिया है पहले से ये। तो इसके बाद आपको इंस्टॉल करना, मैं आपको इंस्टॉल करा लेता हूँ इसका। एंड यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेते हैं और इस पर आपको नेक्स्ट करना है और आई एक्सेप्ट कर लेना, इसे पढ़ लेना आपके पास अगर टाइम हो तो। एंड इसके बाद आप नेक्स्ट कर देना और नेक्स्ट और नेक्स्ट और next install. And after that आपको क्या करना है, आपको यहाँ से वापस आ जाना है और कंटिन्यू एग्जिट कर देना है। एंड इसके बाद आपको अपने ब्राउज उस पर टर्मिनल पाना और यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि जो नोड js है वो प्रॉपर तरीके से हमारा इंस्टॉल हुआ नहीं हुआ। तो नोड और डॉट हाइफन टाइप करोगे तो वर्जन बता देगा ये आपको जो अभी इंस्टॉल किया हमने। एंड इसके बाद इसे आपको एग्जिट कर देना है, मैं एग्जिट कर देता हूँ। और अब आपको आना यहाँ पर, इसे भी आपको दोबारा से आना, इसे दोबारा से स्टार्ट करना आपको, विजुअल स्टूडियो को रिफ्रेश हो जाएगा आपका। एंड यहाँ पर आपको आना और मैं टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ, इसे यहाँ से हटाता हूँ, न्यू टर्मिनल। और यहाँ पर आपको अगर इस फाइल को आपको रन करना टेस्ट डॉट जे एस को, तो आप वैसे तो नहीं कर सकते थे कि आप डायरेक्ट से ब्राउज़र में रन करते, नहीं कर पाते, आपको एच टी एम एल के साथ एम्बेड ही करना पड़ता। लेकिन अब आप कर पाओगे, आपको प्योर JavaScript की फाइल को रन कर सकते हो यहाँ से। मैं करना चाहूँ तो देख सकते हो टेस्ट डॉट जे एस, तो आपको टाइप करना नोड और टेस्ट डॉट जे एस, तो यहाँ से आपको ये आउटपुट बता देगा। तो गाइस मैं यहाँ पर एक प्रोग्राम लिख लेता हूँ और यहाँ पर मैं एक प्रोग्राम लिख लेता हूँ और आपको एरर फाइंड किस तरीके से करोगे JavaScript में नोड js के थ्रू। तो यहाँ पर आपको मैं यहाँ पर सी को, और अगर मैं इसे रन करूँ यहाँ पर नोड और टेस्ट डॉट जे एस, तो ये कम्प्लीटली आप देख सकते हो आउटपुट यहाँ पर आ चुका है थर्टी। लेकिन अगर यहाँ पर मैं कुछ और वेरिएबल डाल देता हूँ, जिसे एस डाल देता हूँ जो कि है ही नहीं, कंट्रोल एस करके अगर मैं इसे रन करता हूँ तो यहाँ से ये आपको आउटपुट बताएगा। ऊपर मैं कर देता हूँ थोड़ा सा इसे, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये आपको इस तरीके से दिखाएगा कि देख यहाँ पर आपको एरर को ये बिल्कुल मार्क कर देगा कि आपकी एरर कहाँ पर है। यहाँ पर आप देख सकते हो लाइन फोर में आपकी एरर है, तो आप लाइन देख सकते हो लाइन के अकॉर्डिंग, और ये यहाँ पर दिखाएगा एस इज़ नॉट डिफाइंड। यहाँ पर ये आपको दिखाएगा कि लाइन फोर के अंदर जो तेरहवीं लाइन है थर्टीन, तो वहाँ पर ये एरर है। तो आप यहाँ से देखोगे थर्टीन जो वर्ल्ड है वहाँ पर, तो ये आपको जो JavaScript होती है उसमें एक्चुअल एरर बता देगा कहाँ पर आपको एरर आ रही है, जबकि हम दूसरे तरीकों से एरर को फाइंड नहीं कर पाते थे कि हम किस तरीके से एरर को फाइंड कर सकते हैं। तो गाइस इस तरीके से आप JavaScript में कोडिंग कर सकते हो, एक JavaScript की फाइल को इस तरीके से आप रन कर सकते हो, एरर को आप फाइंड कर सकते हो और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स इसमें आएंगी आप उसे फाइंड कर सकते हो। तो इस गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching guys.